सुप्रवाद दोस्तों, आज मैं आपको किसी से मिल्वाने लाए हूँ, क्या आप लोगों से मिलना चाहोगे? आओ मेरे साथ हेलो, मेरा नाम चुटकी है, आज मैं आप लोगों से मिलने आई हूँ, आप सब कैसे हो? उमीद है आप सब अपने घर में सुरक्षित हो चुटकी, तुम अपने अभी बाहर से आई हो, क्या तुमने अपने हाथ धोए? हाथ क्यों धोणा है दीदी? ए, तुम्हें क्या हाथ होने के दस नियम नहीं पता? हाथ होने के दस नियम? हो, ये तो मुझे नहीं पता दीदी और हाथ होना क्यों जरूरी है? क्या आप मुझे समझाओगे? हाँ विल्कुर मैं तुम्हें हाथ धोने के दस नियम समझाऊंगी और ये नियम का पालंग करना बहुत जरूरी है आओ तुम यहाँ सोफे पर बैठो और मैं तुम्हें बताती हूँ कि हाथ कैसे धोये जाते हैं जब भी हम बाहर से लोट कराते हैं या फिर हम अगर घर पर ही रहते हैं तो कुछ-कुछ समय के अंतराल पे पहले हमें अपने हाथों को दोना है गील्य करना है फिर किसी हैंड वाश या साबुद की पदद से पहले हम साबुद को लेंगे और अच्छे से अपने हाथों पर मलेंगे फिर हम मलने के बार अपनी उम्लियां फसाकर यहां पर साफ करेंगे फिर हम अपने उम्लियों के बार अपने नाखोनों को रख रेंगे फिर दूसरे नाखोनों को रख रेंगे फिर उसके बार हम अपनी हतेली के पीछे रख रेंगे दूसरी हटेली के पीछे रख रहेंगे और फिर अपनी कलाईया रगड़ रगड़ कर, मल कर, साफ कर फिर फिर से पूरा साबुन या हैंड वाश अच्छे से अपने हाथ पानी से थो लेंगे और फिर ममी से अच्छी सी टावल मांकर अपने हातों को पोच लेंगे इस तरह से हमारे हाथ स्वच और हम स्वस्त रहेंगे वाँ दीदी ये तो मुझे पता ही नहीं था अब मैं नियमित रूप से अपने हातों को हैंड वाश या साबुन की मदद से पूरे दस तरीकों से साफ सुत्रा करूंगी और अपने दोस्तों को भी कहूंगी हाँ और अपने परिवार के सदस्य को भी कहना हाँ हाँ दीदी मैं हर किसी से कहूंगी और खुद भी करूंगी इससे हम करोना वाइरस से बच सकते हैं और स्वस्त भी रह सकते हैं अरे वा दीदी, आज आपसे मिलकर बड़ा मज़ा आया हाँ चुटी, ये बात हमेशा ध्यार करना जब तक आप अपने हातों को साफ सुत्रा नहीं रखेंगे खुद स्वच नहीं रहेंगे, तब तक आप स्वस्थ नहीं रह पाऊगे चलो, अब हमारी जाने का वाक्त हो गया चलो, सब को बाई बाई कह दो बाई दोस्तो, आज आप लोगों से और दीदी से मिलके बड़ा मज़ा आया और हाँ, आप लोग भी पूरे दस नियमों से अपने हातों को धोते रहेगा और अपने घर में स्वस्थ और सुरक्षित रहेगा मैं फिर आप से मिलने आऊंगी चलिए, बाई बाई